वंदे मातरम, मैं Vijay Thakre आपका स्वागत करता हूं Step Up Academy. ऐसे ही खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए मेरे दोस्तों। करना क्या है आपको, छोटा सा काम, मेरे साथ जुड़ जाना है, क्योंकि क्लास टेंथ का आ चुका है रिजल्ट। अब आ चुके हैं हम लोग कॉमर्स में, और कॉमर्स में बनाने वाले अपन अब क्या एक हब जहां पे बहुत सारी करने वाले हैं हम लोग पढ़ाई। तो पढ़ाई के लिए मैं economics का मेंटर हूं, आपके लिए लेके आया हूं economics बहुत ही सिंपल वे में, आपके वाली लैंग्वेज में। तो बस आपके वाली लैंग्वेज के लिए बने रहिए मेरे साथ। क्या करना है भाई, तो आज हमें बारहवां टॉपिक करना है। हमें यहाँ पे बारहवां जो टॉपिक है, बारहवां जो अध्याय है, बारहवां जो लेक्चर है, बारहवां जो हमारा पार्ट है, उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं कि जो पीपीसी कर्व है, पीपीएफ कर्व है या ट्रांसफॉर्मेशन कर्व है, उसमें जो चेंज होते हैं वो किसके कारण होते हैं। Everything has a reason to happen. कुछ भी काम हो रहा है उसके पीछे कोई ना कोई कारण यहां पे होता है। हम आप पढ़ाई कर रहे हैं, हम आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप पढ़ रहे हो, मैं पढ़ रहा हूं, सब एक ही बात है। पढ़ रहे हैं तो नॉलेज मिल रहा है, नॉलेज मिल रहा है तो आगे चल के हमें कुछ ना कुछ तो मिलेगा, कुछ ना कुछ तो फायदा होगा। तो इसके लिए क्या कर रहे हैं हम लोग, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, नॉलेज को रिच करने के लिए बार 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 चीजों को पढ़ते हैं। ऐसे ही जब पीपीसी का, पीपीएफ का, वो ट्रांसफॉर्मेशन का हम लोगों ने पढ़ा तो उसके शेप जो है वो मुझे चेंज दिखने लगे। अब ये चेंज दिखने लगे तो भाई रीजन बताओ। तो हमने कहा सर हमारे पास रीजन है, क्योंकि हमारा मेंटोर जो है वो सब कुछ बताता है कि भैया हर चीज के पीछे रीजन होता है। तो रीजन होगा जो है MRT और MOC. तो आज का जो टॉपिक है, अध्याय है, उसका नाम भी है MRT और MOC. और एक और नाम दिया था भाई टीसी। टीसी वो वाला नहीं, स्कूल वाला नहीं, ये है ट्रांसफॉर्मेशन कर्व। तो चलिए हम लोग आज बहुत ही शानदार टॉपिक को समझने वाले हैं, जिनका नाम है marginal opportunity cost. It is also known as MOC and marginal rate of transformation. तो शब्दों का खेल है। सबसे पहले तो यहां लिखा हुआ है मार्जिनल। मार्जिनल का मतलब होता है वन मोर एडिशनल। किसी भी चीज में जितना भी हमारे पास इनपुट है, जितनी भी अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेस है, उसमें अगर एक और चीज आप बना पाते हैं उतने ही चीजों से, उसको हम लोग बोलते हैं यहां पे मार्जिनल। अब ये बोलता है Opportunity Cost. तो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं Opportunity Cost का मतलब होता है नेक्स्ट बेस्ट फॉरगॉन। मतलब कि अगर आपको दो चीजें लेनी है, मान लेते हैं टीवी लेनी है और लैपटॉप लेना है, तो अब हमारे पास पैसा है लिमिटेड, वन लाख रुपीस है, तो इनमें से एक ही को ले पाएंगे, दोनों को परचेस तो नहीं कर पाएंगे ना, तो एक को छोड़ना पड़ेगा और एक को पकड़ना पड़ेगा मेरे दोस्तों। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो ये एक लाख रुपए में या तो लैपटॉप लेना पड़ेगा या तो टीवी लेनी पड़ेगी। तो एक को भूल जाओ और दूसरे को अपना लो, इसी को बोलते हैं Opportunity Cost. तो एक और चीज खरीदने के लिए जो मौका मिला है आपको, उतने ही इनकम में, उतनी ही रिसोर्सेस में, उसको बोलते हैं Marginal Opportunity Cost. अब दूसरा बोलता है Marginal Rate of Transformation, कि एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट जो है उसमें से हम लोग कितना सेक्रीफाइस करके दूसरे प्रोडक्ट को हम लोग बना सकते हैं, इसको बोला जाता है Marginal Rate of Transformation. Transform करने की यहां पे बात करी गई है। तो ये हम लोगों ने बात करी मीनिंग की कि होते क्या है। तो एंट्री मारते हैं अब हम लोग। तो भैया टॉपिक बड़ा शानदार चल रहा है जिसका नाम है MOC और MRT. दिखने में लग रहा है सेम मगर है नहीं सेम। अब यहाँ पे ओ का मतलब अपॉर्चुनिटी है और यहाँ पे आर का मतलब है भैया रेट, ठीक है। तो अब रेट का मतलब होता है यहाँ पे किसी भी चीज का अमाउंट या किसी भी चीज के मॉनेटरी टर्म को हम लोग यहाँ पे रेट से डिनोट करेंगे। और यहाँ पे जो Opportunity Cost है, यहाँ पे हम लोग कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से गुड्स से इसको कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे या किसी चीज की जो वैल्यू होती है उसके साथ हम लोग यहाँ पे कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। तो Opportunity Cost जो हम लोग जोड़ रहे हैं Marginal Opportunity Cost के साथ, इसमें होगा क्या कि एक गुड्स जो है उसमें से कुछ कम करते जाएंगे और दूसरे गुड्स को जो है कंटिन्यूअसली हम लोग यहाँ पे बढ़ाते चले जाएंगे। तो भैया यही कहानी है MOC की। फिर हम लोग आएंगे कहानी MRT की। चलिए तो हम लोग समझते हैं यहाँ पे दोस्तों MOC होता क्या है। It refers to the number of units. ये बात याद रखनी है भैया, कितनी नंबर ऑफ यूनिट्स की बात कर रहे हो। तो यहां पे मैं मान लेता हूं भैया कि हमारे पास गुड एक्स है, उसके नंबर ऑफ यूनिट्स की मैं बात कर रहा हूं। यहां पे बोलता है कि यूनिट्स ऑफ कमोडिटी सेक्रीफाइस, मान लेते हैं कि ये जो दोस्त है हमारा एक्स, वो कर रहा है यहां पे सेक्रीफाइस। क्या कर रहा है दोस्तों? Sacrifice to gain additional unit of another commodity. अब यहां पे एक्स से फायदा लेना चाह रहा है वाई, ठीक है। तो यहां पे ये नंबर ऑफ यूनिट जो है इसमें प्लस हो जाएगी, मतलब कि यहां पे इसको गेन होगा और यहां पे नंबर ऑफ यूनिट जो है गुड एक्स की सेक्रीफाइस हो जाएगी, मतलब कि यहां पे डिडक्शन होगा। तो कॉम्बिनेशन ऑफ एसएनजी चलेगा, मतलब कि सेक्रीफाइस और गेन चलेगा दोस्तों यहां पे। ओके, चलिए अब ये अगर ये पीपीएफ की बात करता है तो पीपीएफ में इससे फायदा या क्या चेंज होने वाला है, तो ये बोलता है कि MOC is always increasing. MOC हमेशा चीजों को बढ़ाएगा। कैसे? Such that more and more units of commodity have been sacrificed. मतलब कि अगर गुड एक्स में से ज्यादा सेक्रीफाइस होगा तो गुड वाई में कंटिन्यूअसली ये चीजें ऐड ऑन होता चली जाएगी। होने का मतलब यह है कि एक का सेक्रीफाइस दूसरे का फायदा, एक का बलिदान दूसरे का फायदा। तो ये हम लोगों ने बात करी Marginal Opportunity Cost की, और इसी के पैरेलल इसको Marginal Rate of Transformation भी कहा जाता है। मतलब कि किसी एक गुड मान लेते हैं कि गुड वाई को बनाने में जो खर्चा लगा है उसी तरीके से गुड एक्स को फायदा हो जाए इसके पैसे निकालने से, मतलब गुड वाई में से पैसा निकाला जाए, जिसको हम लोग यहां पे कह रहे हैं किसी चीज का रेट, उसमें से वो पैसा निकाला जाए। मान लेते हैं कि गुड वाई जो है उसके पास सौ रुपए है, इसमें से माइनस दस कर दिया तो यहां पे ये हो गया नब्बे। मगर गुड एक्स में देखा जाए तो ये गुड एक्स जो है इसमें ये दस रुपए एड ऑन हो गया, ठीक है ना। चलिए, तो यहां पे बोलता है at which the quantity of output of one commodity is sacrifice to produce one more unit of the another commodity. एक का सेक्रीफाइस दूसरे का गेन। तो इसमें हमें समझ में क्या आ रहा है, समझ में ये आ रहा है कि अगर MOC की बात करते हैं सर तो यहां पे किसी चीज के यूनिट्स की बात होती है, और MRT की बात करते हैं तो यहां पे सर चीजों के रेट की बात होती है, अमाउंट की बात होती है और मनी की बात होती है। तो ये बेसिक सा डिफरेंस है जो कि लगता है एक जैसा है मगर वो है नहीं एक जैसा, अलग अलग है दोनों मेरे भाइयों। तो यहां पे ये चीजें समझना जरूरी है। एग्जाम में ये पीपीएफ का क्वेश्चन आएगा और ये समझ में आ गया है कि जो भी शेप चेंज हुआ है, कॉन्केव शेप हुआ है, और भी जो शेप चेंज होंगे वो MRT और MOC के कारण ही होंगे। The basic reason behind in the changing of the PPC, PPF and TC is always the MRT and MOC curve. तो मेरे ख्याल से ये टॉपिक जो है जानदार और शानदार था, समझ में आ गया होगा पीपीसी में जो भी चेंज होता है वो क्यों होता है। ऐसे ही जानदार और शानदार वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ। करना एक छोटा सा काम, इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching all.